सूर्यदेव जिनके दर्शन हमें रोजाना ही होते हैं, क्या आप उनके परिवार के बारे में जानते हैं? मैं आज आपको सूर्यदेव के परिवार के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले सूर्यदेव के माता पिता का नाम है महर्षि कश्यप और अदिति। विश्वकर्मा सूर्यदेव के ससुर हैं। सूर्यदेव की पहली पत्नी है संज्ञा। जब वो सूर्यदेव का ताप नहीं झेल सकी तो वो तपस्या करने के लिए चली गई और अपनी जगह छाया को स्थापित करके गई। तो छाया हुई सूर्यदेव की दूसरी पत्नी। सूर्यदेव के पुत्रों और पुत्रियों की बात करें तो संज्ञा से उन्हें सबसे पहले यमराज यानी कि धर्मराज हुए, फिर सबसे बड़ी बेटी हुई यमी यानी कि यमुना, उसके बाद तीसरे पुत्र हुए वैवस्वत मनु जो सातवें मनवंतर के अधिपति हैं। इसके बाद छाया से उन्हें सबसे पहले हुए शनिदेव, उसके बाद हुई तप्ती, उसके बाद हुई भद्रा जो कि एक नक्षत्र है, और सूर्यदेव और छाया की चौथी संतान हुई सवर्णी मनु जो कि आठवें मनवंतर के अधिपति होंगे। इसके बाद संज्ञा वापस आती हैं और सूर्यदेव और संज्ञा से होते हैं जुड़वा अश्विनी कुमार जो कि देवताओं के चिकित्सक माने जाते हैं। और सूर्य और संज्ञा की आखिरी पुत्री थी रेवंत, जिन्हें शायद सुवर्चला के नाम से भी जाना जाता है। तो यह है सूर्यदेव का विशाल परिवार। अगली बार हम लोग चंद्रदेव के परिवार के बारे में जानेंगे। रील अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए और ऐसी और कहानियों के लिए फॉलो कीजिए।